हेलो नमस्कार दोस्तों, हमारे रिसर्च चैनल पर आपका स्वागत है।
तो फ्रेंड, आज बात करेंगे amazon के जंगल में रहने वाले सबसे खतरनाक जानवर ब्लैक कैमन की, जो एक बड़े मगरमच्छ की एक प्रजाति है और अमेरिकी मगरमच्छ के साथ एलीगेटोरिडे परिवार के सबसे बड़े मौजूदा सदस्यों में से एक है। यह एक मांसाहारी सरीसृप है जो धीमी गति से बहने वाली नदियों, झीलों, amazon के मौसमी बाढ़ वाले नदियों और दक्षिण अमेरिका के अन्य मीठे पानी वाले आवासों में रहता है। यह एक बड़ी प्रजाति है। वे काइमन परिवार में सबसे बड़े हैं। वे सत्रह फीट तक लंबे होते हैं, जिसमें महिलाएं पुरुषों की तुलना में थोड़ी छोटी होती हैं और लगभग दस फीट लंबी होती हैं। आमतौर पर उनका वजन लगभग 800 पाउंड होता है, लेकिन 1000 पाउंड जितना बड़ा हो सकता है।
अन्य बड़े मगरमच्छों के समान काली कायमनों को भी छोटी प्रजातियों को पकड़ने और खाने के लिए देखा गया है। ज्यादातर छोटी मछलियां, मेढक और अकशेरुकी जैसे क्रस्टेशियन और कीड़े खाते हैं, लेकिन बड़े जानवर खाने के लिए इसका आहार मछली समेत पिरान्हा, कैटफिश तथा बसेरा, जो सभी काले कैमानों के लिए एक महत्वपूर्ण खाद्य स्रोत बने हुए हैं। बड़े शिकार में अन्य प्रजातियों को शामिल किया गया है कैमान, हिरन, पाखंडी, नल, एनाकोंडा, विशाल ऊदबिला और सुअर, मवेशी, घोड़े और कुत्ते सहित घरेलू जानवर को इसका आहार बताया गया है। सभी मगरमच्छ प्रजातियों को उनके दांतों को हथियाने के लिए नहीं बल्कि चबाने के लिए डिजाइन किया गया है, इसलिए वे आमतौर पर अपने भोजन को पूरी तरह से डूबने या कुचलने के बाद निगलने की कोशिश करते हैं। बड़े शिकार जिन्हें पूरी तरह से निगला नहीं जा सकता है, उन्हें अक्सर संग्रहित किया जाता है, इसलिए मांस को मांस से बाहर निकालने के लिए कैमान को काटने का अनुमति होता है। मनुष्य चमड़े या मांस के लिए काले कैमीन्स का शिकार करते हैं। इस प्रजाति को 1970 के दशक में इसकी अच्छी तरह से चिन्हित त्वचा की उच्च मांग के कारण लुप्तप्राय के रूप में वर्गीकृत किया गया था। काले काइमन लेदर में व्यापार 1950 से 1970 के दशक में हुआ था। स्थानीय लोग आज भी काले कैमान की खाल और मांस का छोटे स्तर पर व्यापार करते हैं, लेकिन इस प्रजाति ने अतीत में ओवरहंटिंग से समग्र रूप से पलटाव किया है। संरक्षण के मुद्दों का सामना करते हुए यह प्रजाति कभी-कभी मनुष्यों पर हावी हो जाती है। मादा केमन दो से तीन साल में 50 से पैंसठ अंडे देते हैं। यह कभी-कभी जगुआर जैसे जानवरों का भी शिकार कर लेते हैं।
आपको यह अमेजिन फैक्ट्स जानकर कैसा लगा कमेंट करना ना भूलें और हमारे रिसर्च चैनल को सब्सक्राइब करें।